Gujiya के बिना तो holi अधूरी है जी, और वो भी गुजिया बन जाए पाँच मिनट में और चॉकलेटी वाली, तो मज़ा आ जाता है। और ऐसी मज़ेदार रेसिपी आज मैं आप लोग के साथ लेके आई हूँ। तो ये देखिए, ये देखिए जो अंदर से चॉकलेट निकलता है ना, और उसके साथ ड्राई फ्रूट, चॉकलेट और ड्राई फ्रूट का डेडली कॉम्बिनेशन होता है और बहुत ही मज़ेदार होता है। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच आटा ले रखा था, हिसाब से ही आधा कटोरी या एक कटोरी के हिसाब में आएगा। इसमें एक चम्मच कोको पाउडर डाला था और थोड़ा सा मीठा करने के लिए एक से डेढ़ चम्मच इसमें चीनी जाएगी। बहुत ज़्यादा मीठा हमको यहाँ नहीं डालना है। और यहाँ हम इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। और यहाँ पे हम दूध डालते हुए बिल्कुल रूम टेम्परेचर का दूध होना चाहिए, और ये थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके बिल्कुल पतला से एक बैटर बनाएंगे। मैं आपको आगे दिखाऊंगी बैटर कैसे बनाना है। और हमने थोड़ा और दूध डाला है। दूध आप अपने अंदाजे से डालते जाइएगा, जिस हिसाब से आप आटा और अपना सारी चीज़ों को मैनेज करोगे उस हिसाब से डालना। ये देखिए, ये अभी इसमें थोड़ा सा और दूध जाएगा और ये देखिए ये ऐसा बैटर बनेगा, बिल्कुल आराम से गिरने वाला बैटर बनेगा। और थोड़ा सा इसमें हमने डाला था बेकिंग पाउडर, जिससे एक मज़ेदार वाली जो गुजिया बनेगी जी ना, ये सारा सस्पेंस है, और वो भी बनेगी आधे चम्मच तेल में। और ये देखिए ये बैटर गया और इसको हमने ऐसे ही हल्का सा फैला देना है और इसको ढक देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट में ये ऊपर से ड्राई हो जाएगा और इसको हम निकाल लेंगे। और यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हम जहाँ निकालते जाएंगे इसको ना, वहाँ पे हमने ढक के रखना है। और यहाँ पे मैंने मिल्क चॉकलेट कंपाउंड ले रखा था, उसमें थोड़ा सा चीनी, ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे काजू, बादाम और पिस्ता डाला हुआ था। इनको मिला लेंगे। चॉकलेट को बिल्कुल बारीक ग्रेट करना है। और ये देखिए मिलाने के बाद मिलाने के बाद इसको अच्छी तरीके से हमने मिला लिया था। और ये जो हमने पैनकेक की तरह बना के रखा हुआ था ना, गुजिया इससे बनेगी जी। सारा सस्पेंस यहाँ ख़त्म होता है। गुजिया का मॉडल ले रखा है और इसमें कुछ नहीं लगाएंगे, ना दूध लगाएंगे ना कुछ कर लगाएंगे, और ये अपने आप आराम से चिपक जाएगा। ये देखिए इसमें अच्छी तरीके से डालना है, एक से डेढ़ चम्मच डाल करके, और पूरी फीलिंग भर के अच्छी तरीके से तैयार करनी है। और बस किनारों से हल्का सा हटा देंगे, अगर ऐसा नहीं करेंगे तो चॉकलेट मेल्ट होने लगेगी। और अच्छी तरीके से प्रेस करेंगे और ये जो किनारे निकलेंगे ना, ये बेकार नहीं जाएंगे जी, ये भी पैनकेक की तरह आप आराम से खा सकते हो, मज़ा आ जाता है। और जो चॉकलेटी वाली गुजिया बनती है ना जी, उसके क्या कहने। एक बार तो आप अपने मेहमानों को इस holi पे ये चॉकलेटी गुजिया ज़रूर खिलाइएगा। मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ, और जब तक मैं दूसरी बना के दिखाती हूँ भाई इस चॉकलेटी चॉकलेटी गुजिया के लिए, तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब तो भाई बनता है। holi में आप लोग मुझे भी खुशखबरी दे दो। और ये देखो जी दूसरी वाली भी बन के तैयार हो गई। और इसको हम यहाँ पे अच्छी तरीके से प्रेस करेंगे, बस इस चीज़ का ध्यान रखना। और ये आराम से स्टोर भी हो जाती है, जैसे आप नॉर्मल गुजिया स्टोर करते हो ना, वैसे स्टोर होगी और मज़ेदार तरीके से दस से पंद्रह दिन तक आराम से स्टोर होती है। और गर्मा गर्म गुजिया, आपके मेहमान आते हैं ना, उनको गर्मा गर्म एक मिनट का माइक्रो मारो और गर्मा गर्म गुजिया पेश करो। यहाँ पे थोड़ा सा पैन में हल्का सा ग्रीस किया हुआ था और इनको दो से तीन मिनट तक उलट पलट के सेक लेंगे। गैस को बिल्कुल सिम रखेंगे। और ये देखो जी क्या लग रही है गुजिया, है ना, बहुत बढ़िया और मज़ेदार वाली और अलग वाली रेसिपी। ये ऐसी रेसिपी है ना कि आप अपने बच्चों को भी साथ हेल्प करके और ले करके मज़ेदार बना सकते हो। और ये देखो ये है जी एकदम बढ़िया बढ़िया चॉकलेटी वाली गुजिया भाई। तो ये देखो, इस holi आप लोग अपने मेहमानों को चॉकलेटी गुजिया से खुश करो। और ये चॉकलेटी गुजिया की रेसिपी अगर पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ये देखो जी, जैसे इसमें से चॉकलेट निकल रहा है ना, वैसे ही आप लोग मेरे भी चैनल को प्यार दो। और ये देखिए।